हेलो फ्रेंड्स, और कैसे हैं आप? आज मैं आपको बताऊंगी कि शादी क्यों करनी चाहिए। यानी हर इंसान की सोच अलग-अलग होती है। हर इंसान सोचता है life में कि भाई मेरी शादी होगी, मेरा भी कोई life partner होगा जिसके साथ मैं पूरी life गुजारूंगा या पूरी life गुजारूंगी। तो इंसान को शादी के बारे में बहुत सारे सपने सजाता है, सोचता है। तो हर इंसान को हर इंसान को लगता है कि हमें शादी ज़रूर करनी चाहिए। कुछ चंद लोग ऐसे होते हैं जो वो सोचते हैं भाई मैं शादी नहीं करूँगा, लेकिन ज़्यादातर लोग यही सोचते हैं कि शादी करनी चाहिए। ज़ाहिर बात है कि आपकी जब एज हो जाती है शादी के लायक, आपकी एज हो जाती है, तो आपके मन में कहीं ना कहीं ये ख़याल आता है भाई मुझे शादी करनी चाहिए, अब मेरी एज है शादी के लायक। तो आप शादी के लिए ज़ाहिर बात है अपना partner ढूंढते हो, या आप नहीं ढूंढते तो आप अपने पेरेंट्स से कहते हो, आपके पेरेंट्स आपके लिए आपका life partner ढूंढते हैं। तो शादी ज़िंदगी का एक अहम हिस्सा है, हर इंसान को शादी करनी चाहिए, क्योंकि जब इंसान शादी करता है तो उसकी life आगे बढ़ती है। पूरी ज़िंदगी में इसका life का सोचने का अलग नज़रिया हो जाता है, अलग ढंग हो जाता है। जो शादी से पहले की जो life होती है वो दूसरी होती है और शादी के बाद एकदम उसमें चेंज आ जाता है, क्योंकि ज़ाहिर बात है अब आपका आपको life partner मिल जाता है, वो partner जो आपको सबसे ज़्यादा प्यार करता है, जो आपके सबसे ज़्यादा करीब होता है, आपके सबसे ज़्यादा नज़दीक होता है। ज़ाहिर बात है आप जब शादी करोगे, किसी से भी आप शादी करोगे तो कोई ना कोई तो आपकी वाइफ बनेगी या कोई ना कोई तो आपका हस्बैंड बनेगा, जिससे आप हर बात शेयर कर सकोगे, अपनी सारी बातें उससे कह सकोगे और अपनी सारी जो भी प्लान जो भी कुछ होगा आप उसके साथ रख सकोगे। ज़ाहिर बात है ये सब शादी के बाद ही होगा, जब आप शादी करोगे तभी तो होगे ना। हर इंसान ये चाहता है भाई मैं अपने दिल की बात किससे कहूँ। बाज़ लोग ऐसे होते हैं जो अपने फ्रेंड से शेयर कर लेते हैं, बाज़ अपने पेरेंट्स से शेयर कर लेते हैं, लेकिन उसके अलावा भी बहुत सारी बातें ऐसी होती हैं जो इंसान चाहता है कि मैं अपने life partner से शेयर करूँ। तो ज़ाहिर बात है life partner जब ही होगा जब आप शादी करोगे। तो इंसान को शादी ज़रूर करनी चाहिए, क्योंकि कुछ बातें वो शेयर नहीं कर पाता अपने पेरेंट्स से, अपनी सिस्टर से, अपने फ्रेंड से, वो अपने life partner से शेयर कर सकता है। तो इस तरह शादी के बाद उसकी life आगे बढ़ती है। फिर उसके बाद उसका परिवार आगे बढ़ता है। क्योंकि एक स्टेज एक ऐसी आती है जब इंसान शादी से पहले अपने पेरेंट्स के साथ रहता है, अपनी मदर के साथ रहता है, अपनी सिस्टर के साथ, ब्रदर के साथ, लेकिन रफ्ता रफ्ता जब सबकी शादी हो जाती है तो ऐसा नहीं है कि वो भी अपनी शादी के बारे में नहीं सोचे या वो ये सोचे कि मैं शादी नहीं करूँ। ज़ाहिर बात है उसको भी शादी कर, करनी चाहिए, वो भी अपना ज़िंदगी उसको भी आगे बढ़ानी चाहिए। और जब वो शादी के बाद उसकी life दूसरी हो जाती है और वो खुशी से अपने फैमिली के साथ रहने पड़ता है तो उसकी फैमिली और आगे बढ़ती है। उसके बच्चे भी होते हैं जिनसे वो बातें करता है और जिनके साथ वो अपनी हर लम्हे खुशी के गुजारता है। यानी जब कोई भी हो, वो मदर या फादर जब वो बनता है ना तो उसको एक अलग तरह की खुशी होती है जो उसको कभी ऐसी खुशी कभी नहीं मिली होती। जब वो फादर या मदर बनता है तो उसके खुशी का ठिकाना ही नहीं रहता, उसकी ज़िंदगी और बढ़ती है, उसकी अपनी फैमिली स्टार्ट हो जाती है, वहाँ से उसकी फैमिली अपनी स्टार्ट हो जाती है। और वो और खुशियाँ, फिर वो और खुशियाँ अपने आगे अपने बच्चों में बांटता है। तो इस तरह जो आने वाली life होती है ना उसकी, वो खुशगवार हो जाती है। तो इसलिए हर इंसान को शादी ज़रूर करनी चाहिए। शादी के बग़ैर हर इंसान अधूरा है। मैं तो ये कहूँगी कि वो अधूरा है जब तक, जब उसकी एज हो जाए, जब उसकी एज हो, उसका अपने बिज़नेस वगैरह सेट हो, तो उसको शादी ज़रूर करनी चाहिए, चाहे वो लड़का हो या वो लड़की हो। शादी के बग़ैर ज़िंदगी अधूरी नामुकम्मल रहती है। तो फ्रेंड्स, मैं आपसे आज यही कहूँगी, अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। बाय।